नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है और इस वीडियो में हम सब देखने वाले हैं रसायन विज्ञान से संबंधित प्रश्न को। तो प्रश्न है आपका, तीक्ष्ण बुद्धि के कारण किस हेल को आसानी से प्रशिक्षित किया जा सकता है? उत्तर है नील व्हेल। आपका अगला प्रश्न है, हम किस जाति से हैं? वह है। उत्तर है होमो सेपियंस। अगला प्रश्न है, नीलगाय किस जंतु परिवार का सदस्य है? उत्तर है एंटीलोप परिवार का। अगला प्रश्न है, खच्चर किसका संकर है? उत्तर है गधा और घोड़ी का। अगला प्रश्न है, कौन सा स्तनधारी अंडे देते हैं? उत्तर है डक बिल्ड प्लेटिपस। अगला प्रश्न है, कुत्तों में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? उत्तर है अठहत्तर। अगला प्रश्न है, मानव किस प्रजाति से संबंधित है? उत्तर है होमो। अगला प्रश्न है, किस स्तनधारी के पास उड़ने के लिए पंख होता है? उत्तर है चमगादड़। अगला प्रश्न है, वह एकमात्र स्तनधारी कौन सा है जो खून पीकर जीवित रहता है? उत्तर है रक्त जतुक चमगादड़। अगला प्रश्न है, वह कौन सा एकमात्र स्तनधारी है जिसमें संकेंद्रित लाल रक्त कणिकाएं पाई जाती है? उत्तर है मनुष्य कुत्ता। अगला प्रश्न है, कौन सा प्राणी सांपों से लड़ता है? उत्तर है नेवला। अगला प्रश्न है, उड़ान रहित चिड़िया है? उत्तर है कीवी। अगला प्रश्न है, पंखहीन कीड़ा है?
उत्तर है सिल्वर फिश। अगला प्रश्न है, अपाद सरीसृप है। उत्तर है सर्प। अगला प्रश्न है, उभयचर पशु है। उत्तर है मेढक। अगला प्रश्न है, मेढक में किस प्रकार का निषेचन होता है? उत्तर है बाह्य निषेचन। अगला प्रश्न है, काली धारी युक्त हरे मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या है? उत्तर है राना टिग्रिना। अगला प्रश्न है, टैडपोल खाली स्थान का एक विकासशील चरण है। उत्तर है मेढक। अगला प्रश्न है, किस जंतु को अपने विकास के प्रारंभिक चरण में टैडपोल कहा कहा जाता है? उत्तर है मेढक। अगला प्रश्न है, विष बानग्री मेढक में विष ग्रंथि उनके खाली स्थान में पाई जाती है। उत्तर है त्वचा। अगला प्रश्न है, विश्व का सबसे जहरीला सांप कौन सा है? उत्तर है किंग कोबरा। अगला प्रश्न है, प्रायः किस जीव को किसान का मित्र कहा जाता है? उत्तर है केचुआ। अगला प्रश्न है, केचुआ से क्या लाभ है? उत्तर है यह जमीन को उपजाऊ बनाता है। अगला प्रश्न है, वर्मी कंपोस्ट किस तरह की खाद है? उत्तर है केचुआ द्वारा द्वारा उत्पादित जैविक खाद। अगला प्रश्न है, मिट्टी की उर्वरता किसके द्वारा बढ़ाई जा सकती है? उत्तर है जीवित केचुओं को मिलाने से। अगला प्रश्न है, हीमोग्लोबिन खाली स्थान के जीव द्रव्य या प्लाज्मा में विलयित होते हैं। उत्तर है केचुआ। अगला प्रश्न है, तेरह प्रकोष्ठ युक्त हृदय खाली स्थान में रहता है। उत्तर है केचुआ। अगला प्रश्न है, रेशम किससे उत्पन्न होता है? उत्तर है रेशम के कीड़े के प्यूपा से। अगला प्रश्न है, चींटी सामाजिक कीट है क्योंकि वह कॉलोनियों में रहती है।
अगला प्रश्न है, मधुमक्खी और कीड़ी किस वर्ग से संबंधित है? उत्तर है कीट। अगला प्रश्न है, कीड़ों में निर्मोचन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? उत्तर है एकडाइसोना। अगला प्रश्न है, मानव जाति के लिए मधुमक्खियां सबसे उपयोगी साबित हुई है। उत्तर है कुछ फसल रूपी पौधों के परागण सुनिश्चित करने में। अगला प्रश्न है, मधुमक्खी के छत्ते में मजदूरों का विभाजन रहता है, उन कामगारों को क्या कहते हैं जो फूलों में मधु संग्रह करते हैं? उत्तर है वंध्या। अगला प्रश्न है, मच्छर, घरेलू मक्खी, कीट और बिच्छू उदाहरण है। उत्तर है संधिपाद का। अगला प्रश्न है, कैटरपिलर है एक। उत्तर है लार्वा। अगला प्रश्न है, किसकी विद्यमानता के कारण किसकी विद्यमानता के कारण चींटी अपने चारों ओर की वस्तुओं को देख सकती है? उत्तर है संयुक्त नेत्रों के कारण। अगला प्रश्न है, मछलियां श्वसन करती है उनके। उत्तर है गलफड़ों द्वारा। अगला प्रश्न है, मछली का कौन सा पंख पानी में इसके संतुलन को बनाए रखने में सहायक नहीं होता है? उत्तर है पूंछ, जिसे इंग्लिश में टेल कहते हैं। अगला प्रश्न है, किसी पक्षी का अंडा सबसे बड़ा होता है? उत्तर है शुतुरमुर्ग। अगला प्रश्न है, कौन सी जाति का पक्षी पानी के नीचे सबसे तेज तैरता है? उत्तर है पेलिकन। अगला प्रश्न है, कौन सा श्वसन अंग पानी में घुले हुए ऑक्सीजन को ग्रहण कर सकता है? उत्तर है गलफड़ा। अगला प्रश्न है, पक्षियों को आगे बढ़ने और ऊपर उठने के लिए बल प्राप्त होती है। उत्तर है पंखों की फड़फड़ाहट से। अगला प्रश्न है, आकार में सबसे बड़ा जीवित पक्षी है। उत्तर है शुतुरमुर्ग।
अगला प्रश्न है, कौन सा पक्षी उड़ता नहीं है? उत्तर है शुतुरमुर्ग। अगला प्रश्न है, शीत रक्तीय प्राणी का उदाहरण है। उत्तर है छिपकली। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद एवं शुक्रिया।